दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम मेंली दो शेर्स को कवर करने वाले हैं जिसका नाम है टाटा मोटर्स और आयर्स एटीसी दोनों ही शेर्स के अंदर आज के दिन हमें काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली जहां टाटा मोटर्स के अंदर हमें लगबख 4.5% से शेर क्रेश होते वे देखने को मिला वहीं आयर्स एटीसी के अंदर भी हमें बड़ी फॉलिंग देखने को मिल रही है लेकिन इस गिरावट के पीछे की वज़ा क्या है और क्या आगे बड़ी गिरावट होने वाली है सारी चीजों को डीटेल में जानेंगे इस गिरावट के पीछे जो मेंन रीजन निकल कर आया है उसको भी पता करेंगे और IRCTC के अंदर यहाँ पर retail investors के साथ में एक बहुत बड़ा game हो चुका है तो सारी चीजों को मैं आपके साथ with proof यहाँ पर बताने वाला हूँ तो वीडियो में आखरी तक बने रहेगा सबसे बिले वीडियो के starting में मैं यहाँ पर Tata Motors को cover करना चाहूँगा जहाँ पर आज के दिन आपको 4.5% तक की याने की लगबा 18.00 की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है पर अगर पिछले एक महिने की बात करें तो पिछले एक महिने में Tata Motors का share लगबाग 15.50% तक crash हो चुका है याने की लगबाग 76 रुपीज यहाँ पर share crash हो चुका है तो यदि आपने Tata Motors के अंदर सबसे बिले अपर लेवल से भी इंट्री ले रखिए 500 रुपे के लेवल पर भी खरीदारी कर रखिए या फिर 500 रुपे के अबव लेवल पर भी खरीदारी कर रखिए आपको अपनी positions को loss में square off बिल्कुल भी नहीं करना है बात कर ले सबसे बिले Tata Motors को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है तो आप देख सकते ही चार मार्स 2022 आज ही के दिन ये नियूज निकल कर आए है जिसमें Tata Motors की holy on subsidiary company Tata Motors Finance arms to sell loan assets of rupees 14,500 करोड तो यहाँ पर Tata Motors की जो subsidiary company Tata Motors Finance वो अपनी loan assets को बेचने जा रही है और जिसकी value लगबग 14,500 करोड रुपे हमें देखने को मिलती है अब बात करें कि Tata Motors इस value का 14,500 करोड रुपे का utilization कहां पर करने वाली है तो company की जिस प्रकार की performance month on month basis पर sales में निकल कर आ रही है उसे और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ाना चाहती है आप देख सकते हैं इस news में clearly आपको सारी चीजे mention होते हुए देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर यह जो decision लिया गया है यह कहीं न कहीं Tata Motors की favor में decision लिया गया है लेकिन investor इसे accept नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर मैं अगर आपको clearly एक चीज जो Tata Motors की decision के बाद निकल कर आई है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर इस company के अंदर जो यह long acid sales करेज आ रहे है लगबख 45,000 करोड रुपे की इस पूरे amount का utilization Tata Motors की sales को push करने के लिए किया जाएगा यानि की sales को बढ़ाने के लिए किया जाएगा तो यह ultimately long term में Tata Motors के लिए एक positive sign है तो आपको इस news को सबसे बेले तो positive लेना है बात करें आँच के दिन गिरावट के बीछे एक और क्या बड़ी वज़े निकल कर आ रहे है Tata Motors ने अपने February month के JLR के UK के अंदर JLR के sales के numbers declare कर दिये numbers बिल्कुल भी अच्छे निकल कर नहीं आए हैं आप देख सकते हैं 1253 units company ने February month में sale करी है जो कि last month में हमें 3486 units देखने को मिल रही थी month on month basis पर Tata Motors की जो JLR की sales है उसमें भी हमें recovery नहीं देखने को मिल रही है जिस कारण से यहाँ पर आज की दिन आपको इतना बड़ा selling pressure देखने को मिला है लेकिन इन सब की बावजुद अगर आप volume based काम की तरफ नजर मारेंगे तो Tata Motors के अंदर जो volume based काम है वो बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है आज की दिन भी शेर के अंदर लगबग 3 करोड से 83 लाग quantity trade हुई है जिसके सामने लगबग 1 करोड से जादा quantity deliverable based पर उठाए गई है तो overall यहाँ पर आप next support जो Tata Motors के अंदर बन रहा है वो 409 रुपीस का बन रहा है उसे ध्यान में रखते हुए आप अपने risk को manage कर सकते हैं और अगर यह shares और decline होता है तो यहाँ पर आप buy on dip के strategy लेकर चल सकते हैं shares बुरा नहीं है यहाँ पर long term का नजारिया रखे यह shares आपको definitely अच्छे returns बना कर देगा वहीं बात कर लेते हैं another share के बारे में जिसका नाम है IR CDC कल के दिन हमने IR CDC को लेकर एक बड़ी update आपके साथ share करी थी जिसमें मैंने आपको बताया भी था कि IR CDC ने Paytm के साथ मैं collaboration किया है unreserved ticket को Paytm के दूप book करने के लिए लेकिन उस बड़ी update के बावजुत आज के दिन आपको IR CDC के अंदर लगबख साड़े 6% तक की गिरावट देखने को मिल रही है तो market analyst की तरफ से इस गिरावट के बीचे एक बड़ी update निकल कर आई है जो कि यहाँ पर हम cover करने वाले हैं तो यहाँ पर market experts ने कहा है इस गिरावट के बीचे जो सबसे बड़ा reason है वो जो second sitting को लेकर IR CDC की तरफ से एक बड़ा clarification आया है उसको लेकर यहाँ पर देखा जा रहा है आद देख सकते हैं the railway admit Corona crisis has made compulsory to book ticket of general coach 2 and it was the converted into second city याने कि जो Corona crisis हमें देखने को मिल रहे थे उस time पर जो second sitting थी याने कि जो chair car थी उनकी booking भी general ticket के थुरू नहीं बलकि reservation के थुरू हो रही थी लेकिन again यहाँ पर COVID की crisis पूरी तरीके से पातम होने के बाद में पूरी तरीके से slow down होने के बाद में IR CDC ने एक और big steps उठाई है कि अब जितने भी second sitting है याने कि जितने भी chair cars की booking है वो आप counter पर जाकर भी करवा सकते हैं याने कि railway stations के counter पर जाकर भी तो यहाँ पर investors का मानना है कि कहीं न गई अब हमें IR CDC के revenue के उपर इसका एक negative impact देखने को मिल सकता है companies आप यहाँ देख सकते हैं this news has created a dilemma within investor and has resulted into a negative impact जी यहाँ दूस्तों इसी news के करण आज के दिन हमें इतनी बड़ी profit booking देखने को मिली mainly because of the 2S category booking account for 38% of total bookings with removal of 2S booking the company may see 30% drop in total volumes तो यहाँ पर जो news हमें देखने को मिल रही है वो यही है कि 2S की booking जो 2S coach होते हैं उनकी जो booking अब normal way में आते वे देखने को मिलेगी याना कि platform के through भी आप करवा पाएंगे उसके कारण IRCTC के revenue के उपर impact पड़ेगा देख सकते हैं the ticketing revenue may drop by 15 to 20% and 15% drop in non ticketing revenue also likely the report further aids तो यहाँ पर इस report के बाद हमें ये clearly देखने को मिल रहा है कि आज के गिरावट के पीछे का reason क्या है लेकिन वहीं another अगर एक और plus point की बात करें तो आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार से crude oil के prices बढ़ रहे हैं तो वो IRCTC के लिए बहुत ही positive news है क्योंकि अगर crude oil के prices बढ़ेंगे तो यहाँ पर जो petrol और diesel के prices वो again हमें rise होते वे देखने को मिलेंगे तो जिससे क्या air travel बहुत ज़्यादा costly हो जाएगी और जिस करण से जितने भी human beings है वो पूरी तरीके से हमें Indian railways के उपर dependent होते वे देखने को मिल जाएंगे जिससा कि आपको पता है कि IRCTC private train भी चलाती है Tejas Express भी आपको देखने को मिलती है जिसमें वो luxury facility provide करती है तो कहीं न कहीं crude oil के prices बढ़ना IRCTC के लिए एक positive sign यहाँ पर हो सकता है for the long term यदि आपने IRCTC के अंदर investment कर रखा है तो यहाँ पर आपको panic लेकर अपनी positions को square off बिल्कुल भी नहीं करना है वहीं हम बात करें IRCTC के volume based काम के बारे में तो आज के दिन हमें इस share के अंदर गिरावट के चलते highest volume based काम देखने को मिला है वो केसी वो भी मैं आपको बताऊंगा सबसे बिले आप देख सकते हैं आज के दिन NAC के अंदर IRCTC की एक करोड़ 53 लाग quantity ट्रेड हुई है जो कि अगर मैं आपको काऊं के पिछले एक मैने में सबसे ज़्यादा है तो आप यकिन नहीं करेंगे मैंने आपके सामने IRCTC का पूरा एक मैने का चार्ट उपन कर दिया है जिसमें आज की अगर आप volume देखेंगे तो एक करोड 53 लाग quantity ट्रेड हुई है और इससे जो low volume हमें देखने को मिल नहीं थी वो 24 फरवरी के दिन देखने को मिल थी जहां पर एक करोड quantity ट्रेड हुई थी याने कि पूरे महिने में 4 फरवरी 2022 से लेकर 4 मार्श 2022 तक में आज की दिन हमें highest volume based काम देखने को मिला है तो जहां retail investor ने माल बेचा जहां retail investor बाहर हुए वहीं FII और DII के entry हमें देखने को मिलती है तो सबसे important चीच आपको loss में अपनी positions को score off नहीं करना है IRCTC बहुत ही शांदार share है यहाँ पर आप long term परपस से खरीदारी करते वे सकते हैं और अपनी SIP को continue कर सकते हैं उमीद है आपको सारी updates clear हो गई होगी उसके बावजुत अगर आपका कोई doubts है तो आपनी चे comment section box में लिखकर पूछ सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे official telegram channel बाजर की खबर को join नहीं किया है तो link आपको description box में मिल जाएगी जहां से आपको market की real time informations provide करी जा रही है thank you for watching have a nice day